नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं एक कंट्रोवर्सी के बारे में। कंट्रोवर्सी है Prithviraj जो मूवी आ रही है Akshay Kumar की, उसको लेकर कंट्रोवर्सी हो गई है। खैर, इसमें बात यह आई है कि जो Prithviraj हैं, क्या वो Gujjar थे या फिर राजपूत? यहाँ पर ये दोनों कम्युनिटीज जो हैं ये दावा कर रही हैं कि वो उनकी उनकी कम्युनिटी से बिलोंग करते थे। खैर, यहाँ पर हम जानने की कोशिश करेंगे कि Prithviraj जो थे वो क्या Gujjar थे या राजपूत। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में मैं आपको बता देता हूं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, यहां पर आप न्यूज़पेपर की कटिंग भी देख सकते हैं कि एक अनदर कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई है। क्या ये रिलीज को अफेक्ट करेगी या नहीं करेगी? खैर, यहां पर पृथ्वीराज चौहान के बारे में अगर मैं बात करूं, देखिए इतिहास है, इतिहास में काफी सारी चीजों को लेकर ऑलरेडी मत चलते हैं। मत का मतलब विवाद है कि यहां पर अब लोग जो ना प्रमाण मांगते हैं कि कहां पर यह चीज लिखी हुई थी। अब ये जो लिखा हुआ जो चीज है, आज की डेट में जो युवा है वो इस लिखी हुई चीज पर यकीन करता है और हर चीज को उनको एक फैक्ट चाहिए होता है कि हाँ ये बात कहां लिखी हुई थी, हम क्यों ये माने, इतिहास में किसने लिखा था। और यहां पर ये बातें आती हैं तो इसको लेकर कंट्रोवर्सी या विवाद स्टार्ट हो जाते हैं। अब जितनी बातों, जितनी किताबों से मैंने सर्च किया या फिर जहां पर मुझे मिला, उन सब चीजों को लेकर मैं यहां पर आया हूं। अब ऐसा भी हो सकता है कि कुछ चीजें आप अलग जानते हो, आपके हिसाब से यहां पर यह चीज होनी चाहिए थी, वो फिर से कहा ना वो मत की बात आ जाती है, विवाद की, मतलब कि एक मतभेद हो सकता है उस चीज के अंदर, आपने कहीं और से पढ़ा हो, जरूरी नहीं कि हमारे जो विचार है यहाँ पर मिलते हुए हैं, लेकिन एक ऑन एन एवरेज बात करें तो काफी चीजें आपको मिलती हुई मिलेंगी यहाँ पर। तब देखिए, Rajput, Prithviraj Chauhan was a Rajput king. ये बात देखिए, यहां पर दो किताबें आपको ध्यान रखनी होगी, उन्हीं किताबों को लेकर यह मूवी भी बन रही है Prithviraj, और उन्हीं बातों को लेकर अपनी जो एक राजपूत कम्युनिटी है और जो Gujjar कम्युनिटी है, उन्होंने अपनी साक्ष्य प्रस्तुत किए हैं। इवन Gujjar कम्युनिटी उन्होंने कहा है कि हम आपको तथ्य देते हैं, हम आपको सबूत देते हैं कि जो राज, जो Prithviraj जो थे वो Gujjar थे। ये सब चीजें मैं आपको इस वीडियो के अंदर विद प्रूफ भी दिखाऊंगा, जो अलग-अलग कम्युनिटीज हैं उन्होंने अपनी अपनी जो बातें रखी हैं। तो यहां पर बोला गया है कि राज, जो पृथ्वीराज चौहान थे वो एक राजपूत थे, वो 12वीं शताब्दी यानी कि 1100 से लेकर 1200 इस बीच की बात हो रही है। ट्वेल्थ, ट्वेल्थ सेंचुरी है declared the north Bharat on Delhi. वो एक अजमेर के राजा के रूप में गद्दी पर बैठे थे और वो एक अल्टीमेट हिंदू रूलर थे। इवन Prithviraj को कहा जाता है कि वो एक अंतिम राजा भी थे। अब यहां पर काफी सारी चीजें आ जाती हैं कि अंतिम राजा थे, अब इस अंतिम राजा को कैसे प्रूफ करोगे सर? इसका भी प्रूफ मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि अंतिम हिंदू राजा थे Prithviraj जो थे, अंतिम हिंदू राजा थे। ये बात भी जो है इतिहासकारों ने लेकर आए हैं। अब यहां पर देखिए, पृथ्वीराज चौहान जो थे वो एक चौहान या फिर चहमान एक डायनेस्टी, डायनेस्टी का मतलब इस राजवंश से वो बिलोंग करते थे।
और इन्होंने प्रतिहार को हरा कर अपनी सत्ता, मतलब ये गद्दी पर बैठे थे। और कहा जाता है कि ग्यारह सौ सतहत्तर से लेकर या ग्यारह सौ अठहत्तर के बीच में ये गद्दी पर बैठे और उन्होंने अपना राज्य जो है वो बहुत ज्यादा विस्तार किया था। अब कई जो इतिहासकार है वो कहते हैं कि ग्यारह सौ पिचहत्तर में गद्दी बैठे थे, अब यहाँ पर ग्यारह सौ सतहत्तर है, ग्यारह सौ अठहत्तर है। देखिए सबके अपने अपने अलग अलग मतभेद हो सकते हैं या अपने अपने फैक्ट हो सकते हैं। ऑन एन एवरेज मैं ग्यारह सौ अठहत्तर यहाँ पर लेकर चल रहा हूं। अब इसके बाद इन्होंने चालुक्य के साथ यहाँ पर संघर्ष किया गुजरात में, लेकिन इनको इतनी वहां पर सफलता नहीं मिली। फिर ये गंगा वैली की तरफ प्रस्थान हुए। गंगा वैली, अब ये काफी ज्यादा एक इंटरेस्टिंग कहानी है। यहाँ पर गंगा वैली में जो कहानी दिखाई गई है मूवी के अंदर वो गंगा वैली से रिलेटेड है। एक्चुअल में जो Akshay Kumar यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान की भूमिका के अंदर है, ये एक्चुअल में कन्नौज की एक रानी थी, कन्नौज की रानी के कन्नौज के एक राजा थे जयचंद, उनकी बेटी थी सोमाया। अब सुमयुक्ता, संयुक्ता जो थी वो पृथ्वीराज को बहुत ज्यादा पसंद करती थी, क्योंकि इनकी कहानियां या फिर कहें कि इनकी वीरता के चर्चे दूर दूर तक थे, तो वो संयुक्ता तक पहुंचे। उन्होंने मन ही मन में पृथ्वीराज को अपना राज, अपना पति मान लिया था। अब ये जो थी वो कन्नौज जो था वो एक गंगा वैली के नजदीक ही थे। अब यानी कि आज की डेट में कन्नौज जो उत्तर प्रदेश में है, तो यहां पर कन्नौज के जो राजा थे जयचंद, वो बिल्कुल पसंद नहीं किया करते थे। जो राजा थे ये पृथ्वीराज चौहान, इनको बिल्कुल पसंद नहीं किया करते थे। और ये सारी बातें जो इस मूवी के अंदर दिखाई गई हैं, और ये कहां से ली गई हैं? पृथ्वीराज, पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो एक जो बुक है वहां से चीजें ली गई हैं ये सारी की सारी। और एक और बुक है पृथ्वीराज, पृथ्वीराज विजय, पृथ्वीराज विजय, इस बुक का भी वर्णन किया गया है। इन दोनों बुक को देखेंगे और इन दोनों बुक का रेफरेंस इस बुक के, इस मूवी के अंदर आपको मिलेगा। ये तमाम बातें आपको इस कहानी के जरिए में मैं आपको समझाऊंगा। खैर अभी देखिए, जो पृथ्वीराज जो हैं उनको कहा जाता है कि वो एक लास्ट, एक लास्ट हिंदू राजा थे, एक अंतिम हिंदू राजा थे। ये बात कहां मिलती है? जेम्स हिल, जेम्स हिल जो एक हिस्ट्री प्रोफेसर या फिर एक हिस्टोरियन मान सकते हैं कि ब्रिटिश के थे। यहां पर एक चीज आपको माननी पड़ेगी, जो हिस्ट्री में बहुत बड़ा योगदान देने वाले, हिस्ट्री में बड़ा योगदान का मतलब है कि हमें हिस्ट्री बताने वाले हमारे ही देश के बारे में, उनमें अंग्रेजों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो ये अंग्रेज जो थे यहाँ पर हिस्ट्री खोज खोज के निकाला करते थे कि एक तरीके से देखिए ग्यारह सौ बानवे, मैं तो कहता हूं कि बारह सौ से करीब लेके बारह सौ से लेकर ग्यारह सौ बानवे से पहले तो कोई भी मुस्लिम का इतना हमारे पास नहीं मिलता है कि मुस्लिम हुआ करते थे। ये बाद में ग्यारह सौ बानवे, ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ नब्बे के बाद जो है वो मुस्लिम का यहाँ पर हमारे सामने हमें देखने को मिलता है, जिसे मिडाइवल ईयर यानी मध्यकालीन भारत कहा जाता है, जिसमें मुगलों का शासन हुआ करता था। तो उस वक्त देखते हैं इन सब बातों को निकालकर कौन लेकर आता है, ये ब्रिटिशर्स यानी अंग्रेज हमारे सामने लेकर आते हैं। अब ये यहाँ पर जो थे अंग्रेज ही नहीं, बहुत सारे और भी इतिहासकार हैं, लेकिन ज्यादातर जो श्रेय है वो अंग्रेजों को दिया जाता है क्योंकि इन्होंने हिस्ट्री जो है वो बहुत ज्यादा खंगाली थी। अब एक चीज आपको ध्यान रखनी है, अगर आपके पास जिंदगी में आप कुछ भी उखाड़ना चाह रहे हो ना, या उखाड़ भी रहे हो, तो एक चीज ध्यान रखना, अपने पास कोई टाइपराइटर जरूर बिठा लेना ताकि वो चीजें लिख सके और आने वाली पीढ़ी को वो लिखित सबूत मिल सके। और ये बात क्यों बोली है, क्योंकि मध्यकालीन भारत के अंदर ये बात वहां पर शासकों को, जो राजा हैं, सम्राट हैं, जो भी मुगल थे, उनको ये बात समझ में आ गई थी कि आने वाली पीढ़ी जो है वो सबूत मांगेगी, सबूत मांगेगी, उनको लिखित कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। तो तभी तो शिलालेखों पे लिखे जाते थे और तभी मध्यकालीन के साथ अपने पास एक जो राइटर है वो अपने साथ बिठाया करते थे कि भैया आओ लिखो हमारा इतिहास, हमारे बारे में लिखो। तब यहां पर जो थे, इसके बाद देखिए इतिहास में ज्यादातर आप बात करें कि मध्यकालीन के बारे में काफी बार हमें बहुत कुछ सुनने को मिलता है, हमें बहुत सारे साक्ष्य भी मिलते हैं, लेकिन मध्यकालीन से पहले हमें बहुत कम साक्ष्य मिलते हैं कि भाई इससे पहले क्या था, इसलिए खंगाले जाते हैं आपको। इसलिए यहां पर मध्यकालीन के अंदर इन, इन बातों को तो समझ गए थे शासक, तो इसलिए उन्होंने अपने साथ राइटर बिठाना स्टार्ट कर दिया था और उन्होंने इतिहास लिखना शुरू कर दिया था। और उन्हीं इतिहास को जब इन्होंने लिखा था या किताबें जो उन्होंने लिखी थी, अब पढ़े कौन पढ़े भाई साहब, ये अंग्रेज आए, इन्होंने पढ़ना स्टार्ट किया, इन्होंने खंगाला, और इन्होंने जब खंगाला तो इन्होंने एक बुक लिखी भैया जेम्स मिल ने, इन्होंने लिखी the history of British India eighteen seventy, eighteen seventeen। और इन्होंने अपनी इस बुक में भारत के इतिहास को तीन अलग अलग पीरियड्स के अंदर डिवाइड कर दिया, एक था हिंदू, एक था मोमडन और एक ब्रिटिश। यहां पर हिंदू जो यानी कि एक धर्म के आधार पर हिंदू, मुस्लिम को मोमडन कहा गया और ब्रिटिश पीरियड यहां पर कर दिया गया था। और यहां पर इन्होंने अपनी इस बुक के अंदर बताया कि जो पृथ्वीराज चौहान थे वो एक लास्ट रूलर थे हिंदू, लास्ट रूलर थे हिंदू समाज के या हिंदू जो कम्युनिटी थी उसके, भारत के। और इसके अलावा एक और जो यहां पर मिलती है हमारे सामने description, Prithviraj as a last Hindu emperor, last Hindu सम्राट जो थे, वो हमें मिलता है जेम्स टोड की एक बुक आती है हमारे सामने, annals of antiquities of Rajasthan 1829। इसके अंदर भी यह बताया गया था कि पृथ्वीराज जो थे वो लास्ट हिंदू सम्राट थे। अब यहां पर इवन ये जो Rajasthan शब्द है ये पहली बार यहां पर इंट्रोड्यूस किया गया था। ये भी इसके बारे में भी बताया जाता है कि Rajasthan पहले हुआ कर नहीं करता था, Rajasthan से पहले ये छोटे छोटे राज्य हुआ करते थे, अलग अलग राजवाड़ों के नाम से पहचाने जाते थे, अपने अपने नाम हुआ करते थे। Rajasthan यहां से निकल कर आया। ये देखिए इतिहासकारों के मत हैं, अब कुछ कुछ मतभेद इसके ऊपर भी हो सकते हैं। अब थोड़ा बहुत हम बात कर लेते हैं गंगा वैली के बारे में। एक आपने बहुत बार ये सुना होगा, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाणता ऊपर सुल्तान है मत चूके चौहान। ये काफी ज्यादा फेमस एक कविता है और ये सुनकर भाई साहब एक तरीके से कहते हैं कि गूजबम्प आ जाते हैं। अब इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूं। देखिए मत चूके चौहान ये कविता बारहवीं सदी में पृथ्वीराज चौहान के जो एक कवि हुआ करते थे, राजकवि चंद्रबरदाई। चंद्रबरदाई जो थे एक तरीके से यहाँ पर इनके बारे में भी मूवी के अंदर बताया गया है। और पृथ्वीराज रासो जो है वो चंद्रबरदाई के जो बेटे थे झेला, झाला, झाला करके, शायद मैं उनका नाम मिस कर रहा हूं, झाला करके शायद जो इनके बेटे थे उन्होंने पृथ्वीराज रासो लिखी थी और ये इनके बहुत करीबी मित्र भी थे, तो इस करके इनको सब पता था और इनके बेटे ने पृथ्वीराज रासो लिखी थी, तो ये प्रमाण मिलते हैं। तो इन पृथ्वीराज रासो के जो मित्र थे, जो या राजकवि थे चंद्रबरदाई, इनकी एक रचना थी ये यहाँ पर। अभी आपको इसके बारे में बताते हैं, आपको गूजबम्प आ जाएंगे। और ये जो मूवी आ रही है पृथ्वीराज रासो, उसके बारे में भी कहानी आपको जानने को मिलेगी। देखिए उस वक्त की बात है जहां पर पृथ्वीराज चौहान जो थे वो राजा हुआ करते थे। उस समय हिंदुस्तान के छोटे छोटे राज्यों में बिखरा हुआ था और इवन इतने छोटे छोटे राज्य थे कि आज की डेट में अगर तहसील की सीमा मापें तो वो भी उस वक्त के राज्य से बड़ी निकलेगी। और उस समय उत्तर भारत के शक्तिशाली राजवंश उभर कर आया जिसकी सीमा दिल्ली से अजमेर तक थी और उसका सम्राट थे वीर शिरोमणि पृथ्वीराज चौहान। अब मोहम्मद गोरी, इसके बाद अब यहां पर ध्यान रखना है, उस वक्त मुस्लिम जो एक सम्राट हुआ करते थे, राजा हुआ करते, मोहम्मद गोरी गौर देश, यानी गौर देश यानी अफगानिस्तान, उस वक्त गजनी कहा जाता था या गौर देश कहा जाता था। तो उस वक्त गौर देश के जो सुल्तान थे अपनी देश की भुखमरी। अब देखिए ये लोग जो थे ना वो भूखे नंगे लोग थे। भूखे नंगे इसलिए थे, देखिए इस चीज को आपको समझना है इतिहास को। आपका घर एक समृद्ध घर है, आप क्या दूसरे घर में जाएंगे लूट मचाने? नहीं। आपके घर में अगर सब कुछ है, सब चीजें आपके पास है, आप क्यों दूसरे घर में ताकेंगे? क्यों घर के दूसरे की आप इच्छा रखेंगे कि मैं उसका लूट के ले आऊं? आपके घर में लूटने की इच्छा या फिर आप किसके दूसरे घर में लूटने की इच्छा तब रखेंगे, या तो आपको संस्कार अच्छे नहीं मिले हैं या फिर आपके घर में भुखमरी, आपके लोग भूखे नंगे हैं, तब जाकर आप कोई इंसान, मैं माफी चाहूंगा ऐसी लैंग्वेज यूज करने का, बट मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि ये भूखे नंगे लोग ही तो हमारे देश में आते हैं लूट मचाने के लिए। इनके देश में भूखमरी थी और इस भूखमरी से निजात पाने के लिए उस वक्त भारत के पास धन दौलत बहुत ज्यादा थी। चिड़िया, सोने की चिड़िया क्यों कहा जाता था? एक्चुअल में भारत चिड़िया सोने की, मतलब एक्चुअल में मान मत लेना कि चिड़िया ही थी सोने की, उसको पिंजरे में रखा। भाई भारत के पास सोना बहुत था, बहुत विद्वान, मतलब कि सोना क्या, बहुत हम सक्षम थे और इतना ज्यादा हम समृद्ध थे कि लोगों को हम चुभते थे कि यहां पर जाएंगे हमारी भुखमरी खत्म हो जाएगी, इसलिए अंग्रेज भारत के अंदर आए थे और उससे पहले मुस्लिम आए थे अपने देश की भुखमरी मिटाने के लिए। तो भारत की धन दौलत इनको आकर्षित करती थी और अपनी सेना के साथ इस भारत की सीमाओं में लूट लूटपाट करने के इरादे से आ जाते थे। और इसीलिए ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में तराइन का युद्ध, हरियाणा के तराइन क्षेत्र में तराइन का युद्ध होता है वहां पर, और आमना सामना हुआ जिसमें मोहम्मद गोरी की हार हुई और पृथ्वीराज चौहान के सैनिकों ने इसको कैद कर लिया था मोहम्मद गोरी को। और यहां पर बात करें मोहम्मद गोरी के जो सिपा सलासार जो थे वो कोई ट्रेंड सैनिक नहीं थे, इवन लुटेरे थे वो, और उनको लड़ना आता नहीं था। और इनका देश बहुत ज्यादा गरीब था, जनता मतलब रोटी के लिए वो तरस रहे थे, दाने दाने के लिए वो तरसती थी, और इसलिए बार बार वो लूट के इरादे से भारत में आ जाते थे। और पृथ्वीराज चौहान जहां एक बहुत एक तरीके से इनको इतना विद्वान बताया गया, इवन इनको शब्द भेदी बाण चलाने आते हैं। अब शब्द भेदी बाण चलाने का मतलब पृथ्वीराज चौहान अगर अपनी आंखें बंद कर आंखें बंद करें अपने कानों से आवाज सुनकर जिस साइड से आवाज आई है उसी साइड वो बाण चला सकते थे, उसे शब्द भेदी बाण कहा जाता था। इतने वो एक तरीके से रण कौशल महान योद्धा थे, वहीं एक दयालु सम्राट भी थे। और मोहम्मद गोरी ने इन सम्राट से माफी मांगी और कहा कि देखिए मैं बाहर अपने देश में चला जाऊंगा, मुझे माफ कर दीजिए, ये भीख मांगी इन्होंने। तो सम्राट पृथ्वीराज चौहान ने क्या किया, इनको प्राण के दान दे दिए कि जाओ भाई तुम्हें हम छोड़ते हैं। और यहाँ पर इन्होंने शपथ की कि भैया मैं वापस नहीं आऊंगा, और ये शपथ लेकर वापस रह गए। लेकिन भाई साहब ये ये जो मोहम्मद गोरी थे एक तरीके से कपट राजा थे। कपट राजा, राजा कहते हुए शर्म आए, इतने बेशरम लोग थे ये, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता था इन्होंने अगर कोई शपथ ली है। यहां पर क्या हुआ, हिंदुस्तान के कोने कोने में जब इन्होंने ये बात हो गई कि भाई हाँ इन्होंने हरा दिया मोहम्मद गोरी को, इनको वापस छोड़ भी दिया, तो हिंदुस्तान के कोने कोने में पृथ्वीराज चौहान के जो वीर प्रतापी सम्राट होने के समाचार फैल चुके। वहीं कन्नौज के राजा जयचंद की जो बेटी थी उनका नाम था संयुक्ता, वो भी इनके इन किस्सों से बहुत ज्यादा प्रभावित थी, बहुत ज्यादा सुंदर थी, चतुर थी, होशियार थी। तो उन्होंने पृथ्वीराज चौहान की इतनी महानता, वीरता, रण कौशल के बारे में बहुत सुना और वो उनको मन ही मन में अपना पति मान चुकी थी। और चीज को ध्यान रखना है कि जो राजा जयचंद जो थे वो पृथ्वीराज चौहान को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे और पसंद नहीं करते थे। और जब उनको ये बात पता चली कि उनकी बेटी जो है वो पृथ्वीराज चौहान को अपना पति मान चुकी हैं, प्रेम करती हैं, तो उन्होंने स्वयंवर रख दिया, स्वयंवर का ऐलान कर दिया राजा जयचंद ने। और तमाम राज्यों के जितने भी राजा उस वक्त थे, प्रकाम जो युवा युवा जो राजा थे जिनके चर्चे थे आसपास, उन सबको बुलाया गया और उन सबको बुलाया गया। उन्होंने आमंत्रित नहीं किया अपने, उनको नीचा दिखाने के लिए, पृथ्वीराज चौहान को नीचा दिखाने के लिए जयचंद ने उनको आमंत्रित नहीं किया। इवन कहा जाता है कि अपने दरबार के बाहर उन्होंने मिट्टी का पुतला लगाकर पृथ्वीराज पृथ्वीराज चौहान का, सम्राट पृथ्वीराज चौहान का पुतला, मिट्टी का पुतला उन्होंने द्वार पर लगा दिया। ये बात होगी। और यहां पर जब संयुक्ता को यह बात पता चली, मालूम पता चलती है, तो वो एक पत्र लिखती हैं। पत्र लिखकर राजा पृथ्वीराज चौहान को वो आमंत्रित करती हैं और उनको लिखती हैं कि मुझे कृपया करके यहां से लेकर चले जाइए। और एक तरीके की एक कहानी ये भी है कि जब स्वयंवर चल रहा था तो संयुक्ता ने वो बाहर द्वार पे गई, वहां द्वार पर जो एक जो प्रतिमा थी, जो मूर्ति थी, एक तरीके से जो स्टैचू था मिट्टी का पृथ्वीराज चौहान का, उसको हार पहना दिया गया। और ये बात जब पृथ्वीराज चौहान को पता चली तो वो आते हैं और संयुक्ता को अपने साथ लेकर चले जाते हैं। और यहाँ पर एक कहानी ये भी है कि उन्होंने निमंत्रण भेजा था खुद संयुक्ता ने पत्र लिखकर, और सम्राट वहां पर अपने दिए गए समय पर पहुंचते हैं और मतलब कि संयुक्ता को वहां से लेकर चले जाते हैं। और वहां पर जब लेकर चले जाते हैं, तीसरी पत्नी के रूप में इनसे शादी करते हैं। दिल्ली ले जाकर बड़े ही धूमधाम से यहाँ पर इनके साथ विधि विधान के साथ विवाह किया जाता है और एक महारानी का उच्च दर्जा देकर इनको सम्मानित किया जाता है। जब यह सब चीजें हो जाती हैं तो इधर जयचंद जो है वो अपने अपमानित महसूस करता है और अपमानित महसूस करने के कारण देखिए अब ये सबसे बड़ी चीज हो जाती है हमारे सामने, गुस्से में आकर पृथ्वीराज चौहान से बदला लेकर सीधे गोरी से हाथ मिला लिया, संपर्क कर लिया और भैया दिल्ली पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित कर दिया। इधर गोरी तो बैठा ही था कि भैया कोई तो आए हमारे साथ ऐसा कि भैया जो गद्दारी कर सके, और यहाँ पर ये गद्दारी यहाँ पर ये जयचंद कर देता है और वचन इवन ये भी दे देते हैं कि मैं आपको मदद करूंगा, आपको सारी सेना भी मैं प्रोवाइड करूंगा, आपके सारा इंतजाम मैं करूंगा खाने पीने का, और ये बड़ी सब चीजें ये कर देते हैं। इधर जो मोहम्मद गोरी था बड़ी सेना लेकर दिल्ली पर अचानक आक्रमण कर देता है और जयचंद अपने सैनिकों के साथ गोरी का साथ देते हैं। जयचंद ने पृथ्वीराज चौहान की सेना के आगे बड़ी संख्या में गायें बच्चियां ये लगवा दी और इतनी बड़ी संख्या में गायें बच्चियां देखकर सेना जो है इनका मनोबल कमजोर पड़ जाता है, क्योंकि गायों को ये कोई नुकसान नहीं पहुंचाने देना चाहते थे और इसलिए पृथ्वीराज चौहान के सैनिकों ने दुश्मन पर बाण और गोलियां चलाना बंद कर दी। और जब ये चीजें हुई, उधर गोरी की सेना ने मौका पाकर पृथ्वीराज चौहान की सेना और पृथ्वीराज पर सब तरफ से घेर लिया और उनको मारना शुरू कर दिया। और ग्यारह सौ बानवे का जो तराई का युद्ध होता है, इसमें गोरी जो है वो छल और बल से जीत जाता है। अब यहां पर पृथ्वीराज सेना, पृथ्वीराज की जो सेना है बड़ी संख्या में मारी भी जाती है। <coughs> सॉरी, पृथ्वीराज चौहान अपनी राजकवि चंद्रवरदाई के साथ कैद कर लिए जाते हैं और कहा जाता है कि उस वक्त, ये देखिए सारा इतिहास में है कि महाराष्ट्र सम्राट पृथ्वीराज चौहान की दोनों आंखें निकाल दी गई। इवन कहा जाता है कि जो उनके राजकवि थे चंद्रवरदाई, इनकी भी आंखें निकाल दी गई थी। ये इतिहास में लिखा हुआ है। अब देखिए अलग अलग इतिहास है। इवन इतिहास तो ये भी कहता है कि पृथ्वीराज चौहान जो लड़ाई में शहीद भी हो गए थे और उस वक्त जो महारानी संयुक्ता थी उन अपने पति के साथ वो सती हो गई थी। और लेकिन एक मूवी आई है, एक और भी मूवी आती है, अब तो ये एक और आ रही है पृथ्वीराज, एक ऑलरेडी मूवी आ चुकी है पृथ्वीराज चौहान नाम से, जिसमें दिखाया गया था कि गोरी ने लड़ाई जीतने के बाद एक बहुत बड़ा समारोह रखा था और उसमें अपने सैनिकों और वफादारों के मददगार को, मतलब कि उनको इमा कि भाई उन्होंने मदद की है, उनको प्रोत्साहित करने के लिए उनको इनाम देकर सम्मानित किया था। सबको कुछ ना कुछ मिल रहा था, सबको कुछ ना कुछ मिल रहा था। तो बारी आई जयचंद की। जयचंद भी इस उम्मीद में था कि भैया हाँ उसने सुल्तान की मदद की है तो सुल्तान उसे खुश होकर कुछ ना कुछ बड़ी जागीर या फिर एक बहुत बड़ा तोहफा उसे देगा। और जैसे ही वो सामने जाता है गोरी के, तो गोरी से अपने इनाम की उम्मीद करता है। तो गोरी ने कहा कि भैया देखो, तुमने तो भैया इतना बड़ा हमारे सामने एक तरीके से मिसाल पैदा करी है कि दिल्ली पर आक्रमण करने के लिए हमें आमंत्रित बुला आमंत्रित किया, ऊपर से अपनी सेना दी, रसद द्वारा हमारी मदद की, और मुझे हिंदुस्तान बुलाकर तुमने अपनी लड़की और अपने दामाद के साथ जो धोखा किया है, अपनी कौम के साथ धोखा किया, अपनी जनता के साथ जो धोखा किया, तुम्हें तो भाई साहब बहुत ही बड़ा इनाम मिलना चाहिए। इसलिए उन्होंने गौरी ने भैया गौरी ने क्या किया, अपनी तलवार निकाली और अपने गुलाम को कहा कि भैया गर्दन काटो इसकी और इसको दे दो उतार कर कि लो तुम्हारा इनाम। और यहां पर जयचंद को अपनी गद्दारी का उचित इनाम यहां दिया गया था। इसके बाद सबको कुछ ना कुछ देकर यहां पर गुलाम वंश, उस वक्त गुलाम हुआ करता था कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन गुलाम हुआ करता था मोहम्मद गोरी का, और कुतुबुद्दीन को दिल्ली की गद्दी पे बिठाकर सुल्तान ये मोहम्मद गोरी जब पृथ्वीराज चौहान और कवि चंद्रवर्धन के साथ अपने देश वापस लौट जाता है गौर, यानी अफगानिस्तान वापस लौट जाता है, बहुत सारा धन दौलत ले, लेकर। भैया लूटने आए थे, लूटेंगे तो ये पर्पस तो पूरा करेंगे ना।
वहां जब ये वापस जाता है तो मारने से पहले मोहम्मद गौरी को पता चलता है कि पृथ्वीराज चौहान के पास एक, एक तरीके की कला है कि उनको शब्द भेदी बाण चलाने आते हैं। अब शब्द भेदी बाण चलाने का मतलब मैंने आप लोगों को बताया कि बस आवाज सुनकर उस दिशा में बाण चलाने आते हैं। अब भारत में अभी तक तीन ही शब्द भेदी बाण चलाने वालों का वर्णन मिलता है। एक तो त्रेता युग में मिलता है। त्रेता युग में चक्रवर्ती सम्राट महाराजा दशरथ, जिन्होंने जंगल में शिकार खेलते वक्त श्रवण कुमार पर यहाँ पर जो पानी भरने आए थे अपने अंधे माता पिता के लिए, उस वक्त मृग समझ कर यानी हिरण समझकर उस पर बाण चला दिया था, शब्दभेदी बाण चला दिया था, और वहां पर श्रवण कुमार की मृत्यु हो जाती है। और वहां पर जो माता पिता हैं श्रवण कुमार के, चक्रवर्ती सम्राट को ये श्राप देते हैं कि जैसे हम अपने पुत्र के वियोग में तड़प तड़प के मर रहे हैं, वैसे तुम भी तड़पोगे। ये रामायण में जब चीजें हमें दिखाई जाती हैं। फिर दूसरी बार हमें प्रमाण मिलता है द्वापर में, जहां पर एक भील ने मृग समझकर शब्दभेदी बाण श्री कृष्ण भगवान के पांव के छते पर मारा था, जिससे भगवान शरीर भगवान के शरीर पर बहुत बड़ी मात्रा में रक्त निकला गया था। और बाद में उसी के कारण श्री कृष्ण भगवान बैकुंठ चले गए थे। और जब भील को यह बात पता चलती है कि उन्होंने गलती से भगवान श्री भगवान श्री कृष्ण के पांव में शब्दभेदी बाण मारा, तो वो बड़े गलाने से भगवान श्री कृष्ण के चरणों में अपना सर रखकर माफी मांगने लगते हैं। और भगवान ने कहा, देखिए इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तुमने तो बल्कि बदला लिया है मुझसे। ये बात भील सुनकर बड़ा ही अटपटा लगता है कि यार देखो, मैं एक नाचीज जो चिड़िया जैसे निष्पाप प्राणियों को मारकर अपना गुजारा भरता करता हूं, मैं भील भला साक्षात भगवान से क्या बदला ले सकता हूं। तब भगवान ने बताया था कि त्रेता युग में मैं राम का अवतार था और तब धरती पर आया था। उस वक्त तुम बाली थे और तुम्हें बाली जो थे, तुमने भैया ब्रह्मा की बहुत ज्यादा एक अटूट तपस्या की थी और ब्रह्मा ने अपना एक वरदान दिया था कि अगर दुश्मन तुम्हारे सामने आएगा तो दुश्मन की आधी पावर तुम्हारे पास आ जाएगी, तो आधी शक्ति तुम्हारे पास आ जाएगी, क्योंकि तुमने अपने छोटे भाई सुग्रीव को आ, उसकी पत्नी सुग्रीव की पत्नी तुमने उससे छीन ली थी और अपनी पत्नी बना लिया था और बड़ा घनघोर पर पाप किया था और बिना अपराध के सुग्रीव को अपने राज्य से निकाल दिया था। और सुग्रीव जो था मेरा मित्र था, यानी राम का मित्र था, और उसकी रक्षा करना मेरा कर्तव्य था और मैं सामने तुम्हारे आ नहीं सकता क्योंकि क्योंकि ब्रह्मा जी ने तुम्हें वरदान दे रखा था और इसलिए सामने से मैं वार नहीं कर सकता था, तुम्हें दंड देना भी जरूरी था, इसलिए तुम दोनों भाइयों को, बाली और सुग्रीव को आपस में लड़ा रहे थे और पीछे से छुपकर मैंने बाण मारा था, मतलब कि बाण चला दिया था, जिससे तुम तुम्हारी मृत्यु हो गई थी और तुम यमलोक पहुंच गए थे। आज उसी का बदला तुमने मुझसे लिया है और हिसाब अब बराबर कर दिया है। एक तो ये हो गया। अब तीसरा जो था, ये था इस कलयुग में तीसरा शब्द बोधि शब्दवेदी बाण जो था वो चलाने का प्रमाण मिलता है प्रतापी सम्राट पृथ्वीराज चौहान।
गौर देश में पृथ्वीराज चौहान अपने शब्द भेदी बाण चलाने का इम्तिहान देने जा रहे थे। मोहम्मद गोरी एक बहुत ऊंचे स्थान पर बैठा था। पृथ्वीराज चौहान और उनके चंद्र, उनके राजकवि चंद्रवरदई उनके साथ नीचे जमीन पर बैठे थे। 24 गज ऊंचाई पर घंटा टंगा हुआ था। महाराजा पृथ्वीराज चौहान अंधे कर दिए गए थे, उन्हें केवल घंटे की आवाज सुनाई दे रही थी और उन्हीं पर निशाना लगाना था। पूरी दूरी, डिग्री, दाएं बाएं दाहिने का हिसाब लगाकर कवि ने सबको सुनाकर अपने सम्राट पृथ्वीराज चौहान को एक और जानकारी दे दी। ये बोले, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण ता ऊपर सुल्तान, मत चूके चौहान। अब चौहान ने अपनी उंगलियों पर एक अलग ही इनके पास एक और टैलेंट था कि अपनी उंगलियों पर गणना की और जैसे ही घंटा बजा, घंटा बजा, घंटे के ऊपर निशाना लगाने के बजाय सीधा निशाना लगाया सुल्तान को और सीधा धनुष से शब्द भेदी बाण छुटा और जाकर सीधा लगा सुल्तान मोहम्मद गोरी के सीने पर। बाण लगते ही मोहम्मद गोरी अपने तख्त से लुढ़क कर सीधा नीचे जमीन पर आ गिरता है और प्राण दे देता है, प्राण वहीं त्याग देता है। उसके मरते ही उसकी सेना में हलचल मचती है और उसकी सेना पृथ्वीराज चौहान और चंद्रवरदई को मारने की तरफ बढ़ती है और जैसे ही उनकी तरफ जाते ही है चंद्र चंद्रवरदई और सम्राट पृथ्वीराज चौहान एक दूसरे के पास, उनके पास ये छुरियां होती हैं, तलवार होती हैं, वो एक दूसरे के सीने में, मतलब एक दूसरे के सीने में घोंप देते हैं और वहीं पर किसी भी तुर्क के हाथ लगने से पहले वो स्वर्गवासी हो जाते हैं। उसी दिन से ये मिसाल पड़ी, मत चूके चौहान। तो यही जो है वो मूवी में दिखाई जाने वाली चीज है। ये तो होगी मैंने जो मूवी का एक तरीके से किस्सा ही आप लोगों को बता दिया। अब यहां पर आते हैं कंट्रोवर्सी के ऊपर। अब कंट्रोवर्सी आती है कि यहां पर Gujjar जो कम्युनिटी है वो ये कहती है कि राजपूत, Gujjar और राजपूत दोनों कम्युनिटी में इसका मतभेद है कि राज, जो पृथ्वीराज है वो Gujjar हैं, राज, आ, कम, राजपूत कम्युनिटी कहती है कि वो राजपूत हैं और इसको लेकर दोनों कम्युनिटी हैं अपना अपना एक तरीके से तर्क भी देती हैं। यहाँ पर राजपूत जो थे, महासभा जो राजपूत के हैं वो प्रोड्यूसर से मिले थे, उन्होंने सारे तथ्य भी प्रस्तुत किए थे और इवन प्रोड्यूसर ने इस बात की तसल्ली भी दी थी कि इसके अंदर किसी भी तरीके से कुछ भी इतिहास के साथ छेड़छाड़ नहीं की गई है। क्योंकि जैसे पद्मावती जो मूवी थी उसका नाम बदलकर पद्मावती से पद्मावत कर दिया गया था, उसको लेकर काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी थी। अब यहां पर जो करणी सेना थी उन्होंने बात भी की थी कि देखिए भैया इस फिल्म का टाइटल, इन्होंने कहा था कि फिल्म का टाइटल भी बदल दीजिए, पृथ्वीराज से पहले आप एक सम्राट शब्द लगा दीजिए, पृथ्वीराज मतलब सम्राट पृथ्वीराज आपको करना होगा। अब यहां पर जो थे अखिल, अब Gujjar कम्युनिटी जो है ये कह रहे हैं कि इन्होंने साक्ष्य प्रस्तुत किए हैं। अखिल भारतीय वीर Gujjar महासभा के जो संरक्षण आचार्य वीरेंद्र विक्रम ने बताया है कि कदवाहा और राजौर के शिलालेखों, अब देखिए जो शिलालेख आते हैं यहाँ पर, शिलालेख क्या है कि जो दीवारों के ऊपर, स्तंभों के ऊपर खुदवा दिया करते थे, मतलब किताबों में तो, मतलब कि किताबों के अंदर तो लिखवाया करते थे, एक शिलालेख पे भी जो स्तंभ है उनके ऊपर भी लिखवा दिया करते थे। उन शिलालेखों से अब ये प्रमाण खुद मिलते हैं, इसका सबूत मैं लेकर आया हूं। शिलालेखों में तिलक, मंजीर, मंजरी, सरस्वती, कंठाभरण, पृथ्वीराज विजय के शिलालेखों में पृथ्वीराज के गुर्जर होने का प्रमाण मिलता है। उन्होंने दावा किया है कि पृथ्वीराज विजय महाकाव्य के दसवें, दसवें के श्लोक नंबर पचासवें पृथ्वीराज के किले को गुर्जर दुर्ग लिखा है, जबकि सर्ग ग्यारह के श्लोक नंबर सात और नौ में गुर्जरों द्वारा गोरी को पराजित करने का वर्णन भी है और इससे यह प्रमाणित होता है कि सम्राट पृथ्वीराज चौहान गुर्जर समाज से थे। अब यहां पर ये देखिए, ये है पृथ्वीराज विजय, ये संस्कृत में है, इसको हिंदी में मैं आपको यहां पर दिखाता हूं। गुर्जरों के दुर्ग, ये देखिए ये लिखा हुआ, गुर्जरों के दुर्ग में मनुष्य के रूप में असुरों का प्रवेश, यानी मोहम्मद गोरी की बात हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर राजा पृथ्वीराज, ये देखिए यहाँ पर भी इनकी बात ये लिखी गई है। तो ये प्रमाण दिए गए हैं गुर्जर कम्युनिटी के द्वारा कि पृथ्वीराज जो थे वो गुर्जर कम्युनिटी थे। खैर वो गुर्जर थे या फिर एक तरीके से बात करें वो राजपूत थे, हमारे लिए वो एक प्रेरणा के स्रोत थे। और जो ये बात आपके सामने आती है कि मत चूके चौहान, ये आज भी गूजबम भर देती है हमारे अंदर, मतलब कि इतनी ज्यादा हमारे सामने प्रेरणा का स्रोत है। अब ये तो मतभेद चलता ही रहेगा इतिहासकारों में कि वो गुर्जर थे या फिर राजपूत थे। ये तो देखिए आने वाली मूवी के अंदर भी हम देखते हैं कि यहाँ पर कैसे इंटरप्रेट किया जाता है इस इतिहास को। तो यहाँ पर उम्मीद करता हूं कि ये तमाम बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। पृथ्वीराज चौहान के बारे में मैंने आप लोगों को <laughs> इवन मूवी की स्टोरी भी बता दी है कि क्या होने वाला है। यार देखते हैं कि स्टोरी के अंदर कैसा हमें देखने को मिलता है, क्या इतिहास के साथ इन्होंने छेड़छाड़ की या वैसी ही चीजें, क्योंकि बॉलीवुड से वैसे भी उम्मीदें ये की जाती हैं कि वो इतिहास के साथ छेड़छाड़ बहुत करते हैं, प्रमाण नहीं लेकर आते हैं, अपने ही तरीके से इतिहास को दिखाने की कोशिश करते हैं और इसलिए काफी ज्यादा मतभेद रहता है बहुत सारी कम्युनिटीज का इन बॉलीवुड के साथ। उम्मीद करता हूं कि सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। समझ में आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की पीडीएफ है इसको मैं आप लोगों को बता चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और कुछ ज्यादा ही पसंद आ गए हैं तो चैनल को भाई आप शेयर भी कर सकते हैं, इवन वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.